Hi cutie pies, welcome to my class. तो आज का हमारा टॉपिक है symmetry worksheet class 6। इससे पहले मैंने symmetry का पूरा फुल चैप्टर कराया हुआ है, आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और यहाँ आई बटन में देख सकते हैं ताकि आपको ये जो एक्सरसाइज है बहुत आसानी से समझ में आ जाए, और जिन्होंने देखी है वो आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर ए है, सिलेक्ट द करेक्ट आंसर। तो क्वेश्चन हम पढ़ेंगे। Number 1, which of the following letters do not have the vertical line of symmetry. Question में ये पूछा गया कौन सा ऐसा लेटर है इनमें से जिसमें वर्टिकल लाइन ऑफ symmetry नहीं। वर्टिकल लाइन मीन्स होता है ना जो स्ट्रेट लाइन, स्टैंडिंग लाइंस होती हैं, वर्टिकल लाइन symmetry किसमें नहीं है। एम में देखिए है, ई में, ई में नहीं है, वी में है और यू में भी है। चेक सब में करना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा ई। ओके, तो हम पेन से इसे मार्क कर सकते हैं करेक्ट कि इसका आंसर ई है। ओके, क्वेश्चन नंबर 2 है, which of the following figures do not have a line of symmetry. वो कौन सा फिगर है जिसमें लाइन ऑफ symmetry नहीं है। ठीक है, अब फिगर में बताना, देखिए यहाँ से लाइन ऑफ symmetry मिल जाएगी, हाफ एंड हाफ सिमिलर हो जाएंगे। इसको हम ऐसे करें चाहे ऐसे करें, इसमें नहीं मिल रही है, इसमें लाइन ऑफ symmetry मिल रही है, इसमें मिल रही है, रफली आप मतलब इमेजिन करेंगे। ठीक है, तो ये है बी वाले में नहीं मिल रही है लाइन ऑफ symmetry, तो इसका आंसर हो गया इस फिगर, ये फिगर वाला, ये फिगर में नहीं है लाइन ऑफ symmetry, तो ये इसका आंसर हो गया। 3 है, which of the following triangles have one line of symmetry, जिसमें वन लाइन ऑफ symmetry होगी वो कौन सा फिगर होगा, ट्रायंगल होगा। ठीक है, इक्विलेटरल ट्रायंगल में तो 3 लाइंस होंगी क्योंकि सारी साइड्स इक्वल होती, तो इधर से, इधर से और इधर से मिल जाएंगी। स्केलन में एक्चुअली 2 साइड्स इक्वल होती हैं और जो कोई भी एक साइड होती है जो इक्वल नहीं, जैसे ये, तो इसमें वन लाइन ऑफ symmetry मिल जाएगी। आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, 3 साइड्स अनइक्वल होती हैं, तो इसमें लाइन ऑफ symmetry तो मिलेगी ही नहीं, और नन मतलब किसी में नहीं, नहीं तो स्केलन में एक लाइन ऑफ symmetry मिल रही है, तो इसका आंसर ये हो गया बी। ठीक है, हमने इसको करेक्ट किया। ओके, आई होप आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब ये है बी क्वेश्चन है, सॉल्व द फॉलोइंग है, draw the line of symmetry in the following. चलिए स्टार्ट करते हैं। लाइन ऑफ symmetry वो होती है ना जो हाफ पार्ट को डिवाइड करते थे सेम पार्ट, तो ये हो गई यहाँ। ठीक है, इसके लिए हॉरिजॉन्टल हो जाएगी लाइन। ओके, इसके लिए वर्टिकल हो जाएगी लाइन ऑफ symmetry. आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ फिगर मिलेंगे, आप इतना कॉमन सेंस लगा के कर सकते हैं। जैसे इसमें वर्टिकल लाइन हो जाएगी लाइन ऑफ symmetry. ओके, ये ट्री है, ट्री में भी वर्टिकल लाइन ऑफ symmetry हो जाएगी। ये हाफ मून है, इसमें भी यहाँ से वर्टिकल लाइन ऑफ symmetry हो जाएगी। ठीक है, पूरा खींच देते हैं। ओके, ये फिगर बना हुआ है, इसमें भी वर्टिकल ही होगी, तो हाफ और हाफ पार्ट सेम हो जाएंगे और इसमें भी वर्टिकल हो जाएगी, मिडल से नहीं होगी। ठीक है, देखिए यहाँ पे हमें लाइन ऑफ symmetry मिल गई है और हमने सही से सॉल्व कर दिया। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, इसलिए मैंने प्रिंट आउट निकाला ताकि आपको आसानी से हर चीज़ परफेक्ट फिगर्स बन जाए और आपको समझ में भी आ जाए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, select the correct answer. Number 1 है the number of lines of symmetry for an equilateral triangle is. देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल में भी मैंने आपको बताया सारी साइड्स इक्वल होती हैं, तो जिधर से देखिए आप ट्रायंगल मीडियन हो जाएगा इसका, इसका इससे कटेगा और इसके, तो 3 लाइंस बनती हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल में, 3 लाइन ऑफ symmetry होती है। तो डी वाला आंसर, 3 वाला ये आंसर राइट होगा। ओके, आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब इसमें क्या है, नेक्स्ट है question number 2, the number of lines of symmetry for a circle. Circle में कितनी लाइन ऑफ symmetry होंगी, 0 1 2। एक्चुअली सर्किल होता है राउंड पूरा इक्वल, ठीक है, मैं रफली बता देती हूँ। अब इसमें कितनी लाइन ऑफ symmetry होंगी, मैनी लाइंस ऑफ symmetry होंगी, मतलब इसकी कोई लिमिटेशंस तो होगी नहीं, बहुत सारी, तो ये इनफाइनाइट ही होगी। सर्किल के लिए लाइन ऑफ symmetry क्या होगी, इनफाइनाइट। ओके, नंबर 3 है the letter of English alphabet with 2 lines of symmetries, जिसमें 2 लाइन symmetry होगी, डी में तो नहीं होगी, इसमें तो एक ही लाइन मिल रही है, एल में तो कोई लाइन ऑफ symmetry मिल ही नहीं रही, एच में एस से हो जाएगा और हाँ एच होगा, और पी में भी नहीं मिल रही है लाइन ऑफ symmetry, कोई भी लाइन ऑफ symmetry नहीं मिल रही है। तो हमारे लिए एच है जिसमें वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों लाइन ऑफ symmetry मिल रही है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है solve the following, draw the lines of symmetry in each of the following. ठीक है, अब इसमें हमें लाइन ऑफ symmetry बनानी है। ओके, चलिए बनाते हैं हम अपने सिमेट्रिकल लाइंस इन फिगर्स में। एक रूलर ले लेते हैं और एक पेंसिल। तो सबसे पहले हम वर्टिकल लाइन बना लेते हैं, इससे देखिए इक्वल हो गया पार्ट, ये भी एक हॉरिजॉन्टल भी बन जाएगा इसमें। ठीक है, ये देखिए डायगोनल भी बन जाएगा, तो हाफ हाफ सेम लगेंगे।
ओके, वन मोर लाइन इधर भी बन सकती, इधर से भी डायगोनल सेम ही लगेगा। ठीक है, देखिए इसमें वर्टिकल लाइंस ऑफ सिमेट्रीज बन गई। अब देखिए बी वाला है, इसमें तो बहुत सारे, एक तो स्टार है, जितने पॉलीगॉन्स होते हैं ना उसमें जितने भी लाइंस होते हैं उतने ही ज़्यादा बन जाते हैं। पहले वर्टिकल से स्टार्ट करेंगे, हॉरिजॉन्टल, देखिए फिर डायगोनल में कैसे बनेंगे, एक तो ये कॉर्नर, सारे कॉर्नर से तो निकलेगा, ये स्टार है ना तो इसके सारे कॉर्नर से आएगा। ठीक है, आप देखिए उसके बाद भी ना इसके मिडल से जाएगा, ये कॉर्नर से। अगर इसको हाफ देखिए, आप सिर्फ इसको हाफ हाफ कर दें। ओके, अब मैं आपको दिखाती हूँ कैसे। देखिए इधर का पार्ट है और इधर का हाफ पार्ट सिमिलर है ना, इसी वजह से अब ये सर्कल्स भी कट होंगे। ओके, देखिए यहाँ से पॉइंट्स देखिए स्टार में है ना, ये वाले, इसमें बहुत सारे वर्टिकल लाइंस हो गए। देखिए देखिए लाइन ऑफ symmetry हो गई, बहुत सारी लाइंस ऑफ symmetry हो गई। अब देखिए नेक्स्ट वन है ये वाला। अब इसमें देखते हैं, पहले तो वर्ट स्ट्रेट लाइन बनाएंगे, ये तो पहले वर्टिकल लाइन हो गई, ठीक है, एक हो गई हमारी ये वाली लाइन। ओके, फिर हमारे डायगोनल भी बन जाएगी। कॉर्नर देखिए, कॉर्नर्स जो भी होते हैं ना हमेशा, हाँ उसके बाहर देखिए स्क्वायर था ना, एक तो सही से बना लो इस, ठीक है, ये वाली लाइन नहीं है, ये वाली लाइन जो कॉर्नर से टच हो रही है, इधर भी ऐसे ही होगा, टच में आएगी। ठीक है, ऐसे ऐसे एंड टू डायगोनल्स। ओके, इसी तरह से इसमें भी हो जाएगा, हाफ पार्ट ऐसे, हाफ पार्ट ऐसे एंड ऑल्सो टू डायगोनल्स। अगर इस हाफ अदर हाफ देखें तो अगर हम ऐसे कट करते हैं ये पार्ट भी ऐसे ही देखेगा, रिफ्लेक्ट होगा मिरर में। ठीक है, इसमें क्या होगा, इसमें एक तो अगर हम हाफ एक लाइन बनाएंगे तो इधर सर्कल इधर, अगर हाफ भी कर देते हैं ना, देखो इधर भी हाफ पार्ट इधर भी हाफ पार्ट दिख रहा है, लेकिन डायगोनल नहीं होगा। अगर ऐसे रखेंगे, देखिए आपको मिरर से दिखाते हैं, मिरर ही एक ऐसी चीज़ है जो आपको दिखा सकता है सेम फिगर आ रहा है या नहीं। देखिए इधर से आप देखिए सेम लग रहा है, इधर से देखिए, सॉरी इधर से देखिए आप, अरे मैं देख रही हूँ ये सिमिलर दिख रहा है। फिर आप अगर डायगोनली देखेंगे ना, डायगोनली ना कुछ डिफरेंस सा दिख रहा है, तो ये नहीं हो पाएगा। लेकिन जो आपको फिगर दिख रहा है कि हो सकता है वो दिखने से ही पता चल जाता है, क्योंकि आप सिक्स class के स्टूडेंट्स हैं तो आपको ईजिली समझ में आएगा कि वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल तो आराम से हो ही रहा है, और डायगोनल भी इसमें हो जाएगा, पॉसिबल है।
और ये भी डायगोनल पॉसिबल, तो मैनी symmetry लाइन से, ठीक है। बहुत सारे फिगर्स बना के आप देखिए, अगर ये एक मिनट मैं देख लूँ, ये वाला देखिए, नहीं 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 नहीं, इसका देखिए आपको डिफरेंट लग रहा है, डिफरेंट लग रहा है, तो ये नहीं बन रहा है, तो ये नहीं बनेगा डायगोनल, सिमिलर नहीं दिख रहा है डायगोनल में। ओनली देखिए मुझे डाउट था थोड़ा सा, ओनली दिस लाइन ही बनेगी। ये हाफ लाइन देखिए, हाफ लाइन से हाफ लाइन देखिए इक्वल लग रहा है, और अदर हाफ में भी ये सेम लग रहा है, लेकिन देखिए लग तो रहा है वैसे डायगोनल बन जाएगा, हाँ सिमिलर लग रहा है, अगर हम करते नहीं नहीं बन जाएगा डायगोनल, डायगोनल बनेगा, हाँ ठीक से बस मिरर रखना है, रिफ्लेक्ट करेगा और सिमिलर ही लगेगा क्योंकि एज अ क्रॉस ही लग रहा है, ठीक है, इट्स ओके, ठीक है। और अगर नहीं समझ में आता एक छोटा सा मिरर लें, आप उससे लगाएं और आप अपना चेक करते जाएं कि कहाँ बन रहा है। वैसे सिमिलर देख के समझ में आता है कि हाँ बन रहा है या नहीं बन रहा है, ओके। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 2 है, write any 5 letters of English alphabet having no line of symmetry, जिसमें कोई सिमेट्रिक लाइन नहीं, ना वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। देखिए ए है, बी है, C, D, E, F, F, F हो सकता है, एफ में वर्टिकल भी नहीं है, हॉरिजॉन्टल एफ है, जी, जी है, इसको ऐसे करेंगे एच आई जे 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 हो गया, के एल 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 भी हो सकते हैं, एम एन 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 हो सकता है। हम्म, अगर आप ऐसे हाफ कर देंगे और ये ऐसे करेंगे, ये ऐसे करेंगे, इसमें एक भी लाइन symmetry की न-, एक भी सिमेट्रिकल नहीं होंगे, ठीक है। तो F G J L N 5 बताने थे, 5 बता दिए। Write any 3 letters of English alphabet that have both vertical and horizontal lines of symmetry. बहुत ही सिंपल है, अभी हमने एक एच के बारे में पढ़ा था, आई भी है और एक्स, ये बहुत सिमिलरली मुझे याद भी रहते हैं और बहुत आसान भी। इनमें देखिए ऐसे भी लाइन और ऐसे भी लाइन, ऐसे कट करेंगे, ऐसे ऐसे ऐसे, तो ये क्या है, they have 2 lines of symmetry, okay, horizontal and vertical both. आप ए बी सी डी पढ़ के भी ध्यान लगा के भी कर सकते हैं, क्योंकि आप करते करते आपको खुद ही बहुत ईजी लगेगा और आ भी जाएगा। अब देखिए question, which of the following letters of English alphabet looks the same in the mirror image. कौन से जो लेटर्स हैं, जो ये सब लेटर्स हैं, ये मिरर इमेज में बिल्कुल सेम लगेंगे। मतलब अगर हम मिरर रख रहे हैं, आई हैव अ मिरर, मैं रख दिखाती हूँ, देखिए मिरर में देखिए, हाँ डब्लू एक जैसा लग रहा है, पी उल्टा लग रहा है, एल भी उल्टा लग रहा है और सी भी उल्टा लग रहा है। तो डब्लू ही ऐसा लेटर है जो मिरर इमेज में सेम ही दिख रहा है, ओके, तो डब्लू इसका आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए write the letters of the word mathematics which have no line of symmetry.
लेटर इसमें कोई ऐसा है जिसमें कोई symmetry नहीं है। आप देखें M A T H E, देखिए ध्यान से देखिए symmetry है, ऐसे समझते जाइए symmetry है। इसमें भी लगभग हाफ करना symmetry है, symmetry है, है, है। एस में symmetry नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऐसे। इसी तरह आपको कोई भी लेटर वर्ड दे रखे तो आप ध्यान से उसी में चेक करके आप कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, लेटर्स में तो खासकर बहुत ही सिंपल है। जितने लेटर वाले कॉम्प्लिकेशन है वो इसलिए मैंने एक साथ ही लिख लिए हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which of the following figure are symmetrical. कौन सी फिगर है जो सिमेट्रिकल? बहुत ही सिंपल है। देखिए लाइन है, ये वाली छोटी और ये बड़ी बड़ी जा रही है, तो ये नहीं है। देखिए आई तो बहुत सिंपल, तो ये symmetry है, सिमेट्रिकल है। देखिए ये हाफ पार्ट है, नीचे का अलग है ऊपर का अलग है, तो ये सिमेट्रिकल नहीं है। ये हाफ पार्ट है, इधर का भी सेम है इधर का भी सेम है, तो ये है, तो ये B and D are symmetrical. Okay, इस तरह से आपको टिक करना होगा, ये बनाना होगा हाफ पार्ट, तो ये आप कर सकते हैं। देखिए symmetry जो एक्सरसाइज है, worksheet है, बहुत ही सिंपल होंगी। जो लेटर्स आएंगे या फिर कोई फिगर्स आएंगे, उनकी symmetry लाइन बनानी होगी या उनको कंप्लीट करना होगा, या एफ आई बीज आ जाएंगे, ट्रू फॉल्स हो जाएंगे, तो वही सारी चीज़ें मैंने करके दी हैं कि आप कि आपको ट्रायंगल या एंगल के बारे में पूछ सकता है तो आपको अच्छे से आ जाए, ठीक है। तो इसलिए मैंने काफ़ी चीज़ें इसमें इंक्लूड करें। आई होप कि आपको समझ में आ रही होंगी और आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको चीज़ें और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं। Question number seven, fill in the blanks. देखिए ए वाला है, the letter O has dash lines of symmetry. देखिए O B is also a circle, ठीक है। लेटर ओ मतलब ओ ही है ना, राउंड में ही बना हुआ है, तो it has infinite lines of symmetry, उसकी कोई लिमिट्स नहीं होंगी काफ़ी उसमें। तो यहाँ पे लिख देंगे इनफाइनाइट, जैसे हमने सर्किल में आपको बताया, infinite lines of symmetry. The English letter with no line of symmetry is, जिसमें कोई symmetry नहीं है, एफ जी अभी हम लोग ने पढ़े, जे जी, आप जी लिख सकते हैं जिसमें सिमेट्रिकल लाइन नहीं है, ना ऐसे ना ऐसे। Okay, an isosceles right triangle has line of symmetry. Isosceles triangle होता है क्या है, अभी आपको बताया, जिसकी, और वो भी राइट ट्रायंगल है, तो ये एक स्ट्रेट लाइन हो गई, फिर एक छोटी लाइन कर लेंगे या बहुत बड़ी भी लाइन कर सकते हैं। आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसमें कि तीनों जो साइड्स होंगी वो इक्वल नहीं होंगी और ना तीनों एंगल्स इक्वल होते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल में। खैर ये तो 90 डिग्री हो गए, तो इसमें आ, कोई लाइन सिमेट्रिकल नहीं बन सकती, जैसे मैंने पहले बताया कि नहीं होगी तो यहाँ पे नो लाइन ऑफ symmetry हो जाएगा, ठीक है। The kite is symmetrical about its longer और शॉर्टर डायगोनल। देखिए काइट होती है, यहाँ पे छोटा हो जाता है, फिर ये होता है, ठीक है। यहाँ से तो सिमेट्रिकल नहीं बनेगी, शॉर्टर लेंथ है। अगर सीधे से लेंगे ना लॉन्गर डायगोनल से, तो यहाँ से ये लॉन्गर वाला ठीक हो जाएगा। तो long the kite is symmetrical, symmetrical कब होगी? जब हम लॉन्गर उससे डायगोनल में करेंगे, लॉन्गर में, ना कि शॉर्टर में, ठीक है। यहाँ दे रखा है longer shorter diagonal. Okay, I hope आपको ये इतना क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं ट्रू और फॉल्स, बहुत ही अच्छे ट्रू और फॉल्स हैं। आप देखिए, देखिए क्वेश्चन नंबर 8 है, write T for true and F for false statements. देखिए, आप parallelogram has no line of symmetry. Parallelogram को आपको पता है ना कैसा होता है, देखिए ऐसे होता है ना पैरेललोग्राम। इसमें अगर हम यहाँ से लाइन ऑफ symmetry बनाएंगे तो इक्वल नहीं आएगा, ऐसे बनाएंगे नहीं आएगा, ऐसे बनाएंगे तो ये रिफ्लेक्शन इधर कॉर्नर आएगा, ये इधर आ रहा है, तो ये नहीं होगा। तो अब अगर हम लो line, line of symmetry true, ये, ये स्टेटमेंट ट्रू है, ओके सही है। An angle with equal sides has its bisector as the line of symmetry. हाँ देखिए एक एंगल मैंने बनाया, हम्म, मान लीजिए ये राइट एंगल, कोई भी एंगल इसमें कोई, ठीक है। अब इसका जो बाइसेक्टर होगा, ठीक है, बाइसेक्ट करा यहाँ से, ठीक है, as the line of symmetry, हाँ ये लाइन ऑफ symmetry है, ये भी ट्रू होगा, ओके। कोई भी लाइन को बीच से कट करेंगे, एंगल को अगर बीच से बाइसेक्टर कट करेंगे तो हाफ ऑफ पार्ट में ही डिवाइड होगा, इसीलिए ये ट्रू है। An equilateral triangle has two lines of symmetry, नहीं थ्री लाइंस होती हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल में, क्योंकि उसकी तीनों साइड इक्वल होती हैं, तो उसमें तीनों साइड में इधर से भी ट्रायंगल, इधर से भी ट्रायंगल, उधर से भी, तो थ्री साइड्स होती हैं, तो ये फॉल्स हो गई स्टेटमेंट, ठीक है, ये फॉल्स हो गई। अब आता है the kite is symmetrical about its longer diagonal, yes true, kite symmetrical longer diagonal से ही सिमेट्रिकल होती है, जैसे मैंने अभी बताया। A circle has two lines of symmetry, two lines of symmetry, sorry two lines of, हाँ लाइंस ऑफ symmetry होंगे, नो नहीं ये भी फॉल्स है, ठीक है, फॉल्स है क्योंकि इनफाइनाइट लाइंस ऑफ symmetry होती है। A regular polygon with n sides has n lines of symmetry, yes ये सही है, क्योंकि अगर कोई भी पॉलीगॉन, पहले तो थ्री लाइंस का एक पॉली सबसे छोटा पॉलीगॉन होता है, अब मान लीजिए फाइव लाइंस वाला पॉलीगॉन है, रेगुलर पॉलीगॉन का मतलब होता है ये सिक्स लाइंस का है, तो इसमें सिक्स, एक दो, कितनी लाइंस हो गई, हाँ एक ऐसे भी हो गई, तो हो गई कितनी, एक दो तीन चार पाँच छः, हाँ, ऐसे भी हो जाएगी एक तरफ ऐसे, हाँ तो हो सकती हैं, जितने उसके साइड्स होंगे उतनी उनकी symmetry होगी, ये ट्रू है, ठीक है।
ओके, आई होप कि इतना आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, और कोई वीडियो आप चाहते हैं किसी भी लेसन, अ, या चैप्टर की या maths में कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं आपका आंसर ज़रूर दूंगी। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ like subscribe करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.